नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि, जय हिंद दोस्तों। दिन भर क्या रहा स्पेस डिफेंस और इंटरनेशनल गलियारे से इस वीडियो में एक एक करके जान लेते हैं। दोस्तों पहले डिफेंस अपडेट की बात करते हैं तो भारतीय वायुसेना के Mi-35 fleet को लेकर आ रही है। दरअसल भारतीय वायुसेना को 2023 के मध्य तक Mi-35 attack हेलीकॉप्टरों का अंतिम ओवरहॉल किया गया जो स्क्वाड्रन है वो मिल जाएगा, जिससे कि ये पुराने गनशिप जो हेलीकॉप्टर है वो 2029 तक ऑपरेशनल रह पाएंगे, जिसके बाद इस बेड़े को भी रिटायर कर दिया जाएगा। आपको बता दें कि पहला बैच पहले से ही रशिया में है और जल्द ही दूसरा बैच भी रशिया भेजा जाएगा। दोस्तों Mi-35 helicopter का सबसे पुराना बैच, जिनमें से कुछ को रिटायर कर दिया गया है या उनमें से कुछ हेलीकॉप्टरों को अफगानिस्तान को दान दे दिया गया, और इनकी जगह भारतीय वायुसेना ने 2019-2020 में 22 बोइंग अपाचे 64E attack हेलीकॉप्टरों को शामिल किया। इसके अलावा पैंसठ एलसीएच हेलीकॉप्टरों को भी बेड़े में शामिल किए जाने की योजना है। वहीं दूसरी तरफ एचएएल भी इंडियन मल्टी रोल हेलीकॉप्टर को बना रहा है, जो कि 13 टन का मीडियम क्लास ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर हो। दरअसल भारत ने अभी तक एक dedicated heavy class attack helicopter का विकास नहीं किया है, लेकिन इंडियन मल्टी रोल हेलीकॉप्टर में संभावनाएं काफी देखी जा रही हैं। बढ़ते हैं अगले अपडेट की तरफ। दोस्तों पिछले हफ्ते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ईटानगर में डोनी पोलो हवाई अड्डे का उद्घाटन किया। अब कहा जा रहा है कि इस हवाई अड्डे का इस्तेमाल चीन के खिलाफ सैन्य जवाबी हमला करने में भी किया जाएगा और इससे भारत की क्षमता को और ज्यादा ताकत मिलेगी। Donyi Polo हवाई अड्डा अरुणाचल प्रदेश का पहला ग्रीनफील्ड हवाई अड्डा है। 690 एकड़ से अधिक के क्षेत्र में फैला यह हवाई अड्डा 640 करोड़ रुपए की लागत से तैयार हुआ है। इस हवाई अड्डे में 2300 मीटर का रनवे है जो हर मौसम में विमानों को ऑपरेट करने की अनुमति देता है। आपको बता दें कि चीन के साथ युद्ध की स्थिति में भारतीय वायुसेना इसका इस्तेमाल कर सकती है। Indian Air Force चार एम आई सेवनटीन हेलीकॉप्टरों को यहां पर तैनात करेगा, जिनका इस्तेमाल फिलहाल तो वीवीआईपी परिवहन या फिर क्षेत्र में अन्य सेवाएं प्रदान करने के लिए किया जाएगा। बढ़ते हैं अगले अपडेट की तरफ। सीमा सुरक्षा बल सीआरपीएफ और आईटीबीपी ने गृह मंत्रालय के अधिकारियों को ड्रोन नीति से जो समस्याएं आ रही है उसके बारे में अवगत कराया। साथ ही अर्धसैनिक बलों ने कहा कि सीमा पर ड्रोन के इस्तेमाल पर प्रतिबंध के कारण उन्हें कई मुद्दों का सामना करना पड़ रहा है। दरअसल दोस्तों सीमावर्ती क्षेत्रों को रेड जोन के रूप में नामित किया गया है और केवल सशस्त्र बलों को छोड़कर अगर अर्धसैनिक बलों को भी यहां पर ड्रोन उड़ाना है तो उसके लिए उन्हें अधिकारियों से पहले अप्रूवल लेना पड़ेगा और उनकी अनुमति के बिना वे ड्रोन नहीं उड़ा सकते। ऐसे में कहा जा रहा है कि गुप्त ऑपरेशन की स्थिति में पुलिस के अधिकारियों को भी सूचित करना होगा। वहीं अर्धसैनिक बलों के अधिकारियों ने कहा कि नक्सल विरोधी या फिर आतंकवाद विरोधी अभियानों के दौरान कभी-कभी बातें इधर से उधर चली जाती हैं, क्योंकि नियमों के अनुसार उन्हें संवेदनशील विवरण जैसे कि रास्ते और ड्रोन के उपयोग के उद्देश्यों को साझा करने की आवश्यकता होती है। यानी कि साफ तौर पर बातें लीक हो जाएंगी ऐसे में जो अर्धसैनिक बल ऑपरेशन कर रहे हैं उसमें दिक्कतें आएंगी। और इसीलिए दोस्तों सशस्त्र बलों के अधिकारियों ने गृह मंत्रालय के अधिकारियों को कहा कि जो ड्रोन नीति आपने बना रखी है उस वजह से सीमा पर गश्त और संचालन अगर किया जाएगा ऐसा संभव नहीं हो सकता। यानी कि दोस्तों साफ तौर पर अर्धसैनिक बलों ने कह दिया है कि उन्हें भी सशस्त्र बलों की तरह ड्रोन संचालित करने की अनुमति दी जानी चाहिए, जिसमें कि उन्हें भी किसी से कोई अप्रूवल नहीं लेना होगा। बढ़ते हैं अगले अपडेट की तरफ। दोस्तों भारतीय सेना ने इंटीग्रेटेड ड्रोन पहचान प्रणाली की खरीद के लिए रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन जारी किया है। सेना ने 180 canister launch anti armour loiter ammunition, जिसे कि क्लैम भी कहा जाता है, इस सिस्टम की खरीद के लिए यह आरएफआई जारी की है और इन उपकरणों में 60% स्वदेशी सामग्री होनी चाहिए। साथ ही कहा जा रहा है कि इस तरीके के सिस्टम को फास्ट ट्रैक प्रक्रिया के माध्यम से सहायक उपकरणों के साथ 180 क्लैम सिस्टम खरीदे जाएंगे। दोस्तों आपको बता दें कि जो क्लैम सिस्टम होगा वो एक प्री लोडेड लोइटर गोला बारूद कैनिस्टर ड्रोन है, जिसे एक बार दागे जाने पर यह एक विशेष क्षेत्र में कुछ समय के लिए हवा में रह सकता है और लक्ष्य को देखे जाने के बाद इसे विस्फोटक पेलोड के साथ लक्ष्य को नष्ट करने के लिए निर्देशित किया जा सकता है। और ये लॉइटर सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइलों और एक ड्रोन का मिश्रण है जिसका इस्तेमाल दोबारा किया जा सकता है। बढ़ते हैं अगले अपडेट की तरफ। दोस्तों भारतीय सेना ने रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन जारी किया है 9 इंटीग्रेशन ड्रोन डिटेक्शन और इंटर डिटेक्शन सिस्टम के लिए, जो कि बाय इंडियन कैटेगरी के तहत खरीदे जाएंगे। कहा जा रहा है कि इनमें शून्य दशमलव शून्य एक square metre radar cross section को पहचानने यानी कि डिटेक्ट करने में ये सक्षम होने चाहिए और इनकी रेंज 8 किलोमीटर होनी चाहिए। साथ ही इनमें सॉफ्ट किल मैकेनिज्म होना चाहिए और ये 5 किलोमीटर के रेंज में अपने टारगेट ड्रोन को डिटेक्ट करने में सक्षम होने चाहिए। इसके अलावा इसमें high power laser based hard kill engagement system भी होना चाहिए, जो 2 किलोमीटर के रेंज में दुश्मन के ड्रोन्स को तबाह कर सकता हो। बढ़ते हैं अगली डिफेंस अपडेट की तरफ। दोस्तों भारतीय वायुसेना 2023 के मध्य में 114 MRFA प्रोग्राम के लिए रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल जारी कर सकती है। कहा जा रहा है कि इस टेंडर में शामिल कंटेंडर्स को अपने प्रपोजल्स को जमा करना और जो इसका प्रोसेस है उसमें कुछ और वक्त लगेगा, जिसमें कि इन फाइटर जेट्स का शॉर्ट टेक्निकल इवैल्यूएशन भी किया जाना है और उसके बाद फाइटर जेट को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। यानी कि 114 MRFA प्रोग्राम का जो विनर है यानी कि विजेता है वो 2025 में चुना जाएगा। इसके अलावा तकनीक और जो कीमत है उसमें भी नेगोशिएशन किया जाएगा। ऐसे में ये प्रोसेस भी 2026 तक होगा और पहला एयरक्राफ्ट 2029 में मिलेगा। बढ़ते हैं अगले अपडेट की तरफ। दोस्तों DRDO उन भारतीय स्टार्टअप्स की पहचान कर रहा है जो कि long range remotely operated vehicles यानी कि LROV को तैयार करेंगे, जो कि DRDO की टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट फंड स्कीम के तहत तैयार किया जाएगा। कहा जा रहा है कि इसकी ऑपरेशनल रेंज 2 किलोमीटर होगी और इसका इस्तेमाल पानी के नीचे वस्तुओं की पहचान करने में किया जाएगा। और ये जो LROV होंगे वो पानी के अंदर मौजूद ऑब्जेक्ट को न केवल पहचान पाएंगे बल्कि उन्हें वर्गीकृत भी कर सकते हैं और ये भारतीय नौसेना की क्षमता को काफी बढ़ाएंगे।
बढ़ते हैं अगले अपडेट की तरफ। दोस्तों, एचएएल काफी करीबी से Indian Navy और इंडियन कोस्ट गार्ड के साथ मिलकर मैरीटाइम वर्जन वाले लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर को तैयार करेगा, जो कि पुराने चीता और चेतक हेलीकॉप्टर की जगह लेंगे। आपको बता दें कि भारतीय नौसेना को 111 नेवल यूटिलिटी हेलीकॉप्टर की जरूरत है। कहा जा रहा है कि अब 60 ध्रुव नेवल वेरिएंट को भारतीय नौसेना खरीदेगी और बाकी के जो इक्यावन हेलीकॉप्टर्स होंगे वो लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर के आधार पर होंगे। बढ़ते हैं अगले अपडेट की तरफ। दोस्तों, भारत और Japan unicorn naval stealth antenna की बिक्री को फाइनल करने जा रहे हैं, जिसमें कि जापान भारत को ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी भी देगा और इनका इस्तेमाल भारत नेक्स्ट जनरेशन के वॉरशिप में करेगा। अब ये कहा जा रहा है कि भारत ने जापान से बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम और अन्य पनडुब्बी टेक्नोलॉजी की भी मांग की है, ताकि भारत अपनी 12 डीजल अटैक सबमरीन प्रोग्राम को भारतीय नौसेना के लिए तैयार कर सके। आपको बता दें कि वही जापान की सरयू क्लास की सबमरीन दुनिया की सबसे बेहतरीन डीजल अटैक सबमरीन है। इसके अलावा जापान भारत के साथ मैरीटाइम डोमेन में अपने संबंधों को मजबूत करना चाहता है। बढ़ते हैं अगले अपडेट की तरफ। दोस्तों, भारतीय तटरक्षक बल की तैयारियों की समीक्षा के लिए chief of defence staff general Anil Chauhan ने इंडियन कोस्ट गार्ड के मुख्यालय का दौरा किया। भारतीय तटरक्षक बल के अधिकारियों के मुताबिक सीडीएस को सीमाओं की सुरक्षा और स्वच्छता सुनिश्चित करने के लिए समुद्री क्षेत्रों में भारतीय तटरक्षक की भूमिका के बारे में जानकारी दी गई। इंडियन कोस्ट गार्ड की तरफ से कहा गया कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ को ब्लू इकोनॉमी और इंडियन कोस्ट गार्ड चार्टर के बारे में जानकारी दी गई। बढ़ते हैं अगले अपडेट की तरफ। दोस्तों, एक दुखद घटना में सिक्किम में प्रशिक्षण अभ्यास के दौरान पैराशूट खराब होने के कारण स्पेशल फोर्स यूनिट के एक जवान की मृत्यु हो गई। कहा जा रहा है कि मंगलवार को भारत चीन सीमा पर अभ्यास किया जा रहा था। पैराट्रूपर का शव सेना ने बरामद कर लिया है और पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। बता दें कि इस जवान का नाम लाहग्याल है और वो पिछले आठ साल से पैराशूट रेजिमेंट के साथ काम कर रहे थे। अधिकारियों की तरफ से कहा जा रहा है कि नियमित अभ्यास सत्र के तहत उन्होंने हेलीकॉप्टर से 250 फीट की ऊंचाई से छलांग लगाई। उनके पैराशूट का दाहिना क्लिप खुल गया, लेकिन बायां पैराशूट फंस गया, जिससे ये दुर्घटना हुई। फिलहाल के लिए ये थे अभी तक के टॉप डिफेंस अपडेट। वीडियो के संबंध में कोई प्रश्न, जवाब या आपका कोई सवाल है कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर पूछ सकते हैं। मिलता हूं नए वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।